तो हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं Rajveer sagar और आप देख रहे हो मेरा YouTube channel ARV brothers. तो भाई आज मैं बताऊं आपको, जैसे कि आप मेरे हाथ में इस वक्त THROTTLE बॉडी देख रहे हो, ये गाड़ी है ए आर मतलब आर एस दो सौ सी सी। आर एस दो सौ सी सी की जो THROTTLE बॉडी मेरे हाथ में है, ये के टी एम की जो बाइक है, के टी एम और आर एस, ये दोनों की सेम होती है। और जितने भी इसमें सेंसर लगे होते हैं, मैं कंप्लीट डिटेल आपको सेंसर की दूंगा, कौन सा सेंसर क्या काम करता है ये चीज़ मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, वीडियो को कंप्लीट देखना, उसमें सब कुछ पता लग जाएगा, जो मैंने थंबनेल में लिखा है वो भी पता लग जाएगा। काफ़ी सारे लोगों के मन में डाउट आता है, वो भी क्लियर हो जाएगा सब कुछ। वीडियो को स्किप मत करना, स्किप करोगे तो मैं कुछ नहीं कर सकता फिर। ओके, तो वीडियो फटाफट से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं इसके सेंसर की डिटेल्स दूंगा आपको, सेंसर की जानकारी, और उसके बाद मैं THROTTLE बॉडी की जानकारी दूंगा, और एंड में आपको फ्यूल इंजेक्टर की थोड़ी सी नॉलेज दूंगा। तो ये जो मेरे हाथ में इस वक्त सेंसर है, इसका नाम है आइडल एयर कंट्रोल वाल्व। ध्यान से सुनना, idle air control valve. Okay, इसका जो नाम है ये है, ठीक है। अब ये क्या काम करता है, जब हमारी गाड़ी नॉर्मल स्पीड में होती है, जैसे कि हम गाड़ी को स्टार्ट करके खड़ी कर देते हैं ट्रैफिक रेड लाइट में या जाम में, तो हमारी गाड़ी को स्टार्ट रख सके इतनी एयर ये हमारे आपकी जो हेड के कंबसन सिस्टम है उसमें देता है। ओके, ये आइडल एयर कंट्रोल वाल्व है, ये एयर सप्लाई करता है जब हमारी गाड़ी नॉर्मल स्पीड में रहती है, जब हम रेस नहीं देते हैं गाड़ी की, ये गाड़ी को बंद होने से बचाता है। अगर गाड़ी में इसमें डस्ट, ये ये जो परेशानी देख रहे हो, ये जो आएगी गंदगी, तो आपकी गाड़ी हो सकता है स्लो में बंद हो। जैसे कि आपको पता ही होगा, रेस कम हो जाती है तो बंद होती है, तो ये परेशानी होती है गाड़ी में, क्योंकि इस THROTTLE बॉडी के अंदर रेस बढ़ाने की जो एक प्रॉपर एक नट दिया गया है, बट एक एयर को सेट करने का नट नहीं दिया गया है। एयर के नट की जगह ये दे रखा है यहाँ पर air idle control valve. Okay, तो ये हम क्लीन करेंगे और इसके बाद हम नेक्स्ट आपको सेंसर दिखाते हैं, फटाफट से नेक्स्ट सेंसर दिखाते हैं, और उसके बाद मैं आगे आपको आगे बताऊंगा अभी कंप्लीट इसके बारे में कि क्या क्या सेंसर और इसके अंदर जो दे रखे हैं, टोटल तीन सेंसर हैं और एक इंजेक्टर है और पूरी कंप्लीट THROTTLE बॉडी है। जो दूसरा सेंसर है हमारा, इसको हम फटाफट से खोलते हैं और इस सेंसर के बारे में आपको बता देता हूँ, पहले खोल देता हूँ। देखो खुलते खुलते तो हम बताए बातें हो ही जाती हैं, तो फिर बताता हूँ। देखो इस ये जो सेंसर है ये हमारे बटरफ्लाई से अटैच होता है। जब हम THROTTLE लेते हैं THROTTLE, तो ये सेंसर काम करता है। अब कि क्या काम करता है, इसका क्या काम होता है ये मैं बताता हूँ। सबसे पहले इसका नाम बताता हूँ मैं, इसका नाम क्या है। ये बॉस कंपनी का सेंसर है जो इसमें लगा हुआ है। इसमें जो इंजेक्टर लगा होता है वो भी बॉस कंपनी का है, और जिसमें जितने भी सेंसर लगे हुए हैं सब बॉस कंपनी के हैं। B O S C H, okay, Bosch company. Bosch एक जेन्युइन कंपनी है, वर्ल्ड वाइड नंबर वन कंपनी है। अब बात करते हैं इसका नाम क्या है। तो भाई इसका नाम है throttle position sensor. Throttle position sensor, throttle की जो पोजीशन होती है उसको सेंस करता है। जब हम जब हम THROTTLE लेते हैं यानी कि एक्सेलरेटर देते हैं, तो उसकी जो एक उसकी जो THROTTLE पोजीशन है उसके अकॉर्डिंग ये क्या करता है, ये इन जो हमारा ईसीयू है, इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल यूनिट, उसको सेंस करता है, उसको बताता है कि भाई इतना THROTTLE आ रहा है, इतना THROTTLE आ रहा है, ये चीज़ बताता है। और उसके बाद ईसीयू क्या करता है, ईसीयू इंजेक्टर को बताता है कि भाई इतना THROTTLE आ रहा है, तू एक काम कर, तू इतना THROTTLE, इतना इंजेक्ट कंबक्शन सिस्टम में इतना एयर फ्यूल मिक्सचर दे। तो ये होता है इसका सिस्टम, ठीक है। मैं आपको थोड़ा देसी भाषा में समझा रहा हूँ, मैं कोई इंग्लिश के कोई बहुत सारे वर्ड या कोई इंजीनियरिंग के तरीके से नहीं बता रहा, क्योंकि वो तो वीडियो आपको बहुत सारी मिल जाएगी, देसी तरीका नहीं मिलने वाला।
अब मैं इसको ये भी बताऊंगा कि इसमें क्लीन कैसे करना है। अब हमारा जो तीसरा सेंसर है उसके बारे में बाद में बात करेंगे, पहले इसके बारे में कंप्लीट जानकारी दे देता हूँ। ये जो सेंसर है ये है हमारा THROTTLE पोजीशन सेंसर। मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, THROTTLE पोजीशन सेंसर। जब हम रेस देते हैं, एक्सेलेरेटर देते हैं, THROTTLE लेते हैं, तो जब हम THROTTLE ले रहे होते हैं उस THROTTLE के लेने के अकॉर्डिंग जो THROTTLE की जो एक मात्रा होती है उसके अकॉर्डिंग ये क्या करता है, ये हमारे ECU को, यानी कि ECU, ECU, जैसे हमारी इंसानी जो हमारा शरीर है, हमारा पूरा शरीर हमारे दिमाग से काम करता है। जो चीज़ हम करते हैं सबसे पहले हमारे दिमाग में सिग्नल जाता है। अगर हमारे हाथ में चोट लगती है तो हमारे हाथ दिमाग में सिग्नल जाता है कि हमें चोट लग गई है, हमें पता लगता है कि हाँ इसमें चोट लग गई है। हमें कुछ चीज़ खानी होती है तो हमारी जीभ से टेस्ट आता है और जीभ का टेस्ट सबसे पहले दिमाग में जाता है और उसके बाद जीभ पे आता है। तो ऐसे ही हमारा ECU होता है, इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल यूनिट। एक पूरी पूरी की पूरी मोटरसाइकिल FI गाड़ी, उसमें एक ECU दे रखा है जो कि एक ब्रेन है, ब्रेन, एक मोटरसाइकिल का ब्रेन। अगर कोई भी चीज़ आपकी गाड़ी में इलेक्ट्रिकल पार्ट से रिलेटेड हो रही है तो वो ECU का सबसे बड़ा महत्व होता है। ECU signal देता है। ये सारे के सारे सेंसर सबसे पहले ये ECU को बताते हैं, फिर ECU क्या करता है उस चीज़ को बताता है जो चीज़ एक्चुअल में होनी चाहिए। जैसे कि ये सेंसर ECU को बोलता है भाई इतना THROTTLE ले रहा है हमारा राइडर। अब ECU क्या करता है, ECU injector को बोलता है कि भाई THROTTLE जो है इतना आ रहा है, तुम एक काम करो इसके अंदर जो कंबक्शन सिस्टम है एयर फ्यूल मिक्सचर देना है वो इतना दो, उसके अकॉर्डिंग। ओके, अब हम तीसरे सेंसर की बात करेंगे जो है एक आखिरी मात्र सेंसर जो इसकी THROTTLE बॉडी में लगा होता है। इसकी पूरी बाइक में सेंसर काफ़ी लगे होते हैं, बट उन सेंसरों का मैं अभी बारे में बात नहीं करूंगा, अभी सिर्फ मैं THROTTLE बॉडी के सेंसर के बारे में बात करूंगा। तो ये है हमारा MAP sensor, map sensor, MAP। पहले मैं इसे निकाल लेता हूँ, उसके बाद आपको बताता हूँ। तो बता देते हैं भाई, इसका नाम है MAP sensor, manifold absolute sensor. Okay, manifold absolute pressure कह सकते हो कुछ भी, ठीक है। MAP manifold absolute pressure. Okay, ये क्या काम करता है इस चीज़ के बारे में आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। देखो, जब हमारी THROTTLE बॉडी में हमारे एयर फिल्टर से एयर आती है फिल्टर होके, तो उसके एयर के मतलब एक अमाउंट को कैलकुलेट करके, जो उसका एयर अमाउंट होता है उसको कैलकुलेट करके ये क्या करता है उसको बताता है। मतलब उसकी मतलब जैसे कि मैं दोबारा देसी भाषा में समझाता हूँ, मैं आपको एग्जैक्टली नहीं बता पा रहा हूँ लगता है, तो मैं देसी भाषा में समझाता हूँ। तो ये सेंसर THROTTLE बॉडी में लगा होता है और THROTTLE बॉडी में जब फिल्टर से एयर आती है उसकी अमाउंट को कैलकुलेट करता है और उस कैलकुलेशन को कैलकुलेट करके आप ये क्या करता है ECU को बताता है। ECU यानी कि इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल यूनिट। अब ECU क्या करता है उसके अकॉर्डिंग आगे अपना उसको मतलब आगे दूसरे सेंसर को सेंस करता है, बताता है, ठीक है। ये इनकी प्रक्रिया होती है। अब बात करते हैं इन सेंसरों के अलावा THROTTLE बॉडी को लेकर। देखो जितने भी सेंसर मैंने आपको बताए हैं ये सारे के सारे सेंसर इस THROTTLE बॉडी में लगे होते हैं। अब इसके अंदर कोई ट्यूनिंग करने के लिए नट बोल्ट नहीं दिया गया है, कहीं आप सोचोगे ट्यूनिंग करने के लिए कुछ दे रखा हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। दूसरी चीज़, इस सेंसर के अकॉर्डिंग ही एवरेज सेट होती है गाड़ी की। काफ़ी सारे भाई सोचेंगे भाई मैंने एवरेज के बारे में बताया नहीं, मैं बता देता हूँ। ये तीनों सेंसर, मैप सेंसर और ये वाला सेंसर और उसके अलावा जो दूसरा सेंसर मैं आपको बता दें, तीनों कंप्लीट सेंसर इन तीनों सेंसर को अगर आपको लगता है आपकी एफआई गाड़ी जिसमें एक ट्यूनिंग करने का बोल्ट नट बोल्ट नहीं दिया गया है या कोई सिस्टम नहीं दिया गया है, तो आपको इन तीनों सेंसर को बाहर निकाल के इस कंप्लीट THROTTLE बॉडी को क्लीन करना है और THROTTLE बॉडी के साथ सेंसर को क्लीन करना है। अब यहाँ बात आती है THROTTLE बॉडी को क्लीन कैसे करोगे। जैसे कि आप देख रहे हो THROTTLE बॉडी इतनी गंदी हो गई है, इतनी ज़्यादा कितनी हो गई है, बहुत ज़्यादा हद से ज़्यादा गंदी हो गई है। अब यहाँ पे बात करते हैं इसको कैसे क्लीन करोगे। तो भाई सबसे पहले मैं एक छोटी सी बात बताऊंगा आपको जो बहुत काम आने वाली है आपकी। जब हमारी गाड़ी के हेड के अंदर कंबक्शन सिस्टम में ब्लास्ट होता है तो उसका जो कार्बन होता है वो कार्बन वो कार्बन रेशो वो हमारी गाड़ी के सेंसर यानी कि जो हमारा THROTTLE बॉडी में सेंसर लगे हैं उनके सेंसर के मेन जो पॉइंट होते हैं उन पर चिपक जाता है, उन पर लग जाता है। और उस वजह से हमारी जो सेंसर होते हैं उनका जो एक प्रॉपर तरीके से कनेक्टिविटी जो होती है वो नहीं हो पाती है, वो प्रॉपरली सिग्नल ईसीयू को नहीं दे पाते हैं। ईसीयू बहुत स्मार्ट जो होता है, बहुत कुछ ज़्यादा ही समझदार होता है, उसमें कुछ ऐसे एल्गोरिदम सेट होते हैं जो कि वो पहले से ही फिक्स होते हैं। अगर ईसीयू को प्रॉपर सेंसर सिग्नल नहीं दे पाएगा तो ईसीयू अपनी चलाएगा और उसको जैसे देना है एक्चुअली में वो वैसे ही देगा। मतलब एक अपने अकॉर्डिंग गाड़ी की जो एक प्रॉपर सेटिंग होती है वो नहीं कर पाएगी गाड़ी, क्योंकि ईसीयू काम किस पे कर रहा है, आपके सेंसर पे काम कर रहा है। और सेंसर क्या काम करेंगे, जब वो प्रॉपर काम सही तरीके से कर पाएंगे, जब वो प्रॉपर क्लीन होंगे। क्लीन करने के लिए आपको क्या करना है मैं आपको अब बताता हूँ। देखो क्लीन करने के या तो आप THROTTLE बॉडी का क्लीन सेंसर ले सकते हो, अमेजोन पर मिल जाएगा, THROTTLE बॉडी क्लीनिंग सेंसर लिख देना, ठीक है। या तो फिर आप एक डब्ल्यू डी फोर्टी स्प्रे का ले सकते हो डब्बे, डब्ल्यू डी फोर्टी जैसे कि आप देख रहे हो, इसको पेट्रोल से बिल्कुल भी क्लीन नहीं करना, आपको पहले बता रहा हूँ। अगर आप पेट्रोल से क्लीन करते हो तो ये आपका खुद का रिस्क होगा, क्योंकि इनके जितने भी सेंसर होते हैं इसके अंदर उनमें ओवरिंग लगी होती है। अगर आपको लगता है आप सेंसर को पेट्रोल में डुबा रहे हो तो आपका बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है, उसकी जो ओवरिंग होती है फूल सकती है। दूसरी बात, जो ये THROTTLE है इसको वैसे पेट्रोल से एक देखा जाए तो वॉश कर सकते हो, बट यार थोड़ा सा आपको थोड़ा समझना पड़ेगा चीज़ों को। या तो बिल-, बिल्कुल एकदम THROTTLE बॉडी एकदम खाली कर लो, उसमें सारे सेंसर निकाल दो, सारे अलग कर दो, उसके बाद आप पेट्रोल से वॉश करो। या तो फिर अगर आपके पास सुविधा है तो आप डब्ल्यू डी फोर्टी स्प्रे मार के छोड़ सकते हो इसके अंदर, ठीक है। तो डब्ल्यू डी फोर्टी मार के जब छोड़ोगे आप, जैसे कि मैंने इसमें मार दिया है डब्ल्यू डी फोर्टी स्प्रे, बहुत ज़्यादा गंदा हो गया है इसको, ये जो है, तो इसमें छोड़ देना पंद्रह बीस मिनट या दस मिनट पंद्रह मिनट जो भी है। इसके जितने भी सेंसर हैं सब के अंदर डब्ल्यू डी फोर्टी मार के छोड़ देना है, ताकि उनके जो रस्ट है वो सारा का सारा थोड़ी देर में निकल जाए, ओके। या फिर एक और तरीका है, आप क्या कर सकते हो अपनी गाड़ी के अंदर THROTTLE बॉडी को क्लीन करने के लिए। और हाँ, एक चीज़ और बता देता हूँ मैं, ये जो THROTTLE बॉडी आप देख रहे हो, ये THROTTLE बॉडी बी एस सिक्स गाड़ी की भी है सेम आर एस की, और हमारी बी एस फोर गाड़ी की भी है सेम। कहीं आप बाद में बोलो ये बी एस सिक्स में भी सेम होती है और बी एस फोर में भी सेम होती है लगभग, ठीक है। दोनों चीज़ें क्लियर कर रहा हूँ, कहीं आप बाद में ये ना बोलो बी एस सिक्स ये है बी एस सिक्स वो है, तो ऐसा नहीं है। आर एस दो सौ के बारे में मैंने सिर्फ इसमें बताया है। अगर आपको लगता है आप हीरो की गाड़ियों के बारे में जानना चाहते हो तो मुझे कमेंट करके बताना, मैं हीरो के बारे में बताऊंगा। और एक चीज़ और बता देता हूँ मैं, इंजेक्टर क्लीनिंग को कैसे करें ये चीज़ मैं आगे बताऊंगा आपको, थोड़ा सा बाद में बताऊंगा, पहले मैं इसके बारे में बताता हूँ कंप्लीट। देखो, अगर आपको लगता है आपके पास डब्ल्यू डी फोर्टी नहीं है और आपके पास पेट्रोल है, तो पेट्रोल को छोड़ के आप नहीं साफ करना चाहते पेट्रोल से, तो आप अमेजोन, जब आपको लगे कि हाँ THROTTLE बॉडी मुझे इस दिन क्लीन करनी है, तो उससे तीन चार दिन पहले आप THROTTLE बॉडी का क्लीनिंग सेंसर भी आप खरीद सकते हो अमेजोन से, या फिर बजाज की किसी भी सर्विस सेंटर से जाके खरीद सकते हो आप। तीन सौ, साढ़े तीन सौ के आसपास का आपको एक छोटा सा डिब्बा स्प्रे का मिल जाएगा, आप उसे यूज़ करके भी अपनी गाड़ी की THROTTLE बॉडी को क्लीन कर सकते हो। अब यहाँ पर आपको क्या चाहिए, एक कॉलगेट वाला ब्रश चाहिए होगा और एक नॉर्मल, एक नॉर्मल ब्रश चाहिए होगा। अभी मैं इसके ऊपर थोड़ा डब्ल्यू डी फोर्टी मारता हूँ इसे गीला करने के लिए <clears throat> और इसे रगड़ना पड़ेगा। देखो यार, थोड़ी मेहनत तो करनी पड़ती है इसके अंदर, क्योंकि THROTTLE बॉडी का ऐसा पार्ट है, अगर गाड़ी के THROTTLE बॉडी के अंदर थोड़ी सी भी एक मतलब एक माइनर भी थोड़ी सी गंदगी रह जाए या उसके सेंसर की सेटिंग सही से ना हो, मतलब फिटिंग सही से ना हो, कचरे की वजह से दिक्कत हो जाए, तो आपकी हिस्ट्री क्रिएट हो जाएगी। मतलब एक कुछ भी, मतलब कुछ भी कह सकते हैं, जैसे कि सेंसर ख़राब भी हो सकता है या सेंसर कोई प्रॉपर काम भी नहीं कर सकता, तो ऐसा कुछ हो सकता है, ठीक है। तो आपको इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखना है और ये बहुत क्रिटिकल पार्ट होते हैं, इनको बहुत ध्यानपूर्वक काम करना है, कोई लापरवाही नहीं करनी है, बहुत ज़्यादा ध्यान से काम करना है, ओके। क्योंकि एफ आई गाड़ी के अंदर जो एक टेक्नोलॉजी इसमें दे रखी है, ये जैसे कि मैंने आपको बताया मैप सेंसर, तो मैप सेंसर कारों में भी होता है और बाइक में भी होता है जो एफ आई गाड़ियाँ हैं, ओके। तो ये कंप्लीट आप देख रहे हो, ये कंप्लीट THROTTLE बॉडी मैंने क्लीन कर दी है, बट अभी थोड़ी सी गंदी है। मैं क्या करूँगा, इसमें थोड़ा सा और मतलब डब्ल्यू डी फोर्टी मारूंगा और एयर गन का प्रयोग करूंगा। एक चीज़ मैं बता देता हूँ आपको, अगर आपके पास डब्ल्यू डी फोर्टी है बट एयर गन नहीं है, तो कोशिश करें कि एयर गन का उपयोग करें, किसी से एयर गन का अरेंज करें, क्योंकि ये THROTTLE बॉडी बहुत ज़्यादा अंदर तक इसमें हॉल दे रखे हैं और कंप्लीट इसके अंदर जो सेंसर लगते हैं हमारे वहाँ पे हॉल दे रखे हैं, वहाँ गंदगी बहुत जम जाती है। प्रॉपर साफ करना, मतलब कहने का मतलब ये है कि प्रॉपर क्लीनिंग बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यार बार बार तो खोलोगे नहीं, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। अब बात करते हैं भाई आपको कितने किलोमीटर पे THROTTLE बॉडी क्लीन करानी है, क्योंकि आजकल जो बाइकें आ रही हैं वो ज़्यादातर बाइकें आपकी एफ आई गाड़ियाँ हैं, ओके, जिनमें THROTTLE बॉडी दी गई है, जिनमें इंजेक्टर दिया गया है। अब इंजेक्टर से एक चीज़ याद आती है मेरे को, वो मैं बाद में बताऊंगा, पहले मैं बताता हूँ THROTTLE बॉडी के बारे में। THROTTLE बॉडी आपको हर दस हज़ार से आठ हज़ार किलोमीटर के बीच में करा लेनी है इंडियन बाइकर्स को। इंडियन बाइकर्स में डिपेंड करता है आपका एरिया कौन सा, आप कौन से एरिया में चलाते हो, जहाँ पे ज़्यादा ऑफ रोड राइड हो रही है या फिर ज़्यादा पॉल्यूशन है, एयर पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है। अगर आपको लगता है ऐसा है, आपकी गाड़ी बहुत ज़्यादा लोकल एरिया में चलती है, ऑफ रोड राइडिंग होती है, धूल धक्कड़ वाले एरिया में चलती है, तो आपको आठ हज़ार सात हज़ार किलोमीटर पे ही अपनी गाड़ी की THROTTLE बॉडी को क्लीन कराना है, आठ हज़ार मैक्सिमम। और आपको लगता है कि आपकी गाड़ी साफ़ सुथरे बढ़िया इलाके में चलती है, तो आपको दस से बारह हज़ार किलोमीटर पे आपकी THROTTLE बॉडी को क्लीन कराना है। और ये क्लीन अगर नहीं कराते हो आप, तो आपकी गाड़ी में आपकी एवरेज जो है बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी, धीरे धीरे करके कम हो जाएगी और काला धुआं देने लगेगी गाड़ी। अब एक चीज़ और बता देता हूँ मैं, जो काला धुआं होता है वो क्यों देगी, क्योंकि यहाँ पे आपकी गाड़ी के THROTTLE बॉडी में गंदगी आ जाएगी, जिस चक्कर में जो कार्बन रेशियो होता है बहुत ज़्यादा सेंसर पर चिपक जाएगा और सेंसर प्रॉपर काम नहीं करेंगे, इनकी गाड़ी की ट्यूनिंग आउट हो जाएगी और आपकी गाड़ी की ट्यूनिंग आउट होने की वजह से कार्बन रेशियो बढ़ जाएगा और बढ़ने की वजह से आपकी गाड़ी का पॉल्यूशन प्रॉब्लम आने लगेगा, पॉल्यूशन फैल भी हो सकता है, ये भी हो सकती है दिक्कतें। तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। और हो सकता है आपके गाड़ी का ई सी यू सिग्नल ना दे किसी चीज़ को और आपकी गाड़ी बंद भी हो जाए, स्टार्ट भी ना हो, ये भी हो सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी पड़ेगी, ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है। अब मैं बताता हूँ आपको इंजेक्टर के बारे में, क्योंकि इंजेक्टर के बारे में बताना बहुत ज़रूरी है। इंजेक्टर के बारे में आपको थोड़ी सी नॉलेज दूंगा और एक चीज़ और बताऊंगा इंजेक्टर के बारे में, एक छोटी सी चीज़ और कि आगे बताऊंगा मैं।
तो ये हमारा है THROTTLE, ठीक है, ये कंप्लीट THROTTLE है। अब इसके अंदर हमारा इंजेक्टर भी लगा हुआ है। आपने शायद एक चीज़ नोटिस करी होगी, मैं बताता हूँ इसका THROTTLE काम कैसे करता है, इंजेक्टर काम कैसे करता है। इंजेक्टर क्लीन करने के लिए एक मैं एक टूल बनाऊंगा, एक देसी जुगाड़। अगर आप बोलोगे तो मैं बनाऊंगा, नहीं तो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किस तरीके से बोलते हो, बताते हो। अगर कमेंट करके बताओगे तो इंजेक्टर क्लीन करने का जुगाड़ बनाऊंगा एक बहुत ज़्यादा सस्ता, मतलब ये मान लो दस रुपये बीस रुपये का खर्चा होगा, इससे ज़्यादा नहीं होगा। आप घर में बैठ के इंजेक्टर क्लीन कर सकते हो बहुत आसानी से, ओके। क्योंकि कंपनी में साढ़े पाँच सौ रुपये चार्ज लगता है इंजेक्टर क्लीनिंग का, तो ये आपका बच जाएगा। बट वो आपकी कमेंट के ऊपर है, और कमेंट यहाँ नहीं करनी, कमेंट Instagram पे फोटो पे करनी है, किसी भी फोटो पे, ठीक है। और thank you so much, बहुत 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 धन्यवाद आपका दिल से, जो आपने मेरे दो लाख सब्सक्राइबर करा दिए। ये परिवार आगे बढ़ता रहे और जितने भी नए नए लोग जुड़ रहे हैं उनसे बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि भाई मेरे साथ जुड़ रहे हो, और आगे भी ऐसी जानकारी आपको मिलती रहेंगी। Instagram पे मैं बहुत अच्छे अच्छे स्टोरी पोस्ट करता रहता हूँ, अगर आप चाहो तो वहाँ पर देख सकते हो। अब मैं बात करता हूँ इसके बारे में। जब हम गाड़ी की चाबी ऑन करते हैं तो हमारी गाड़ी की चाबी ऑन होती ही इसकी जो फ्यूल पंप की मोटर होती है, फ्यूल पंप की मोटर चलती है और फ्यूल पंप की मोटर फ्यूल को फेंक देती है। आपकी इंजेक्टर की ये जो पाइपलाइन आप देख रही है, ब्लैक कलर की पाइपलाइन, ये ऊपर की तरफ प्लास्टिक की पाइपलाइन इसमें फेंक देती है। अब इसकी जो पाइपलाइन है पेट्रोल से भर जाती है। अब उसके बाद जब हम गाड़ी में सेल्फ मारते हैं तो ये जो पाइपलाइन भरी होती है, जैसे ही हम सेल्फ मारते हैं, जितने भी सेंसर होते हैं, सेंसर हमारे ईसीयू को सिग्नल देते हैं पेट्रोल एयर फ्यूल मिक्सचर फेंकने के लिए इंजेक्टर को, ठीक है। अब ईसीयू क्या करता है, ईसीयू इंजेक्टर को सिग्नल देता है। अभी क्या क्या कैसे कैसे वर्क करता है ये मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाता हूँ, थोड़ा सा गाड़ी स्टार्ट करके प्रॉपरली, ठीक है। तो आइए गाड़ी के पास चलते हैं और थोड़ी सी नॉलेज लेते हैं, और एक छोटा सा और बताऊंगा छोटी सी बात जो आपको आगे बताता हूँ, ओके। ये गाड़ी है ये आर एस और इसमें THROTTLE बॉडी लगा दी है। सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पर एक छोटी सी प्रैक्टिकल चीज़ दिखाऊंगा आपको मैं, जो आपको पता होनी चाहिए। ये मैंने गाड़ी की चाबी ऑन करी, जैसे ही मैं इस गाड़ी की चाबी ऑन करूँगा तब इसके अंदर एक फ्यूल पंप की मोटर होती है, वो फ्यूल पंप मोटर ऑन हो जाएगी और वो पेट्रोल इसमें से निकाल कर ये जो जैसे कि मैंने आपको बताया उसकी लाइन के अंदर दे देगी। ये जो इंजेक्टर आप देख रहे हो ये इसका काम होगा सेल्फ मारने पर, ठीक है। सबसे पहले मैं चाबी ऑन करता हूँ, मैं चाबी ऑन करता हूँ, ये देखना, सुनना आवाज़ को, ये देखो मैं यहाँ लगा देता हूँ टंकी के पास, आवाज़ सुनी आपने, ये आवाज़ आ रही है। अब यहाँ पे क्या हुआ है, इस चाबी ऑन करती ही इसका जो इंजेक्टर लाइन है ये वाली, इसके अंदर इसमें पेट्रोल चले गया, ठीक है। अब जैसे ही हम सेल्फ मारेंगे, जैसे ही हम सेल्फ मारेंगे तो सेल्फ मारते ही इंजेक्टर क्या करेगा, THROTTLE बॉडी के थ्रू पेट्रोल देगा हेड के अंदर, जिससे हमारी गाड़ी में ब्लास्ट होगा हेड के अंदर और गाड़ी हमारी स्टार्ट हो जाएगी। और उसके बाद जब हम रेस देंगे तो ये जो बटरफ्लाई आप देख रहे हो, ये बटरफ्लाई जब रेस देंगे तो बटरफ्लाई खींचेगी, देखना, और उसके बाद एयर जाएगी। अब जितनी एयर जाएगी उतना ज़्यादा पेट्रोल जाएगा, एयर पेट्रोल दोनों मिक्स होकर हमारी गाड़ी के आरपीएम बढ़ेंगे, बढ़ाएंगे, बढ़ेंगे। अब मैं दिखाता हूँ कैसे, मैं सेल्फ मारता हूँ सबसे पहले। ये देखो हमने कर दी गाड़ी स्टार्ट, देखो ये हमारी रेस खुल रही है, रेस जैसे ही हम एक्सीलेटर दे रहे हैं ना तो रेस खुल रही है हमारी, रेस, ये रेस, ये रेस, ये सिर्फ THROTTLE बॉडी के अंदर होता है, ठीक है। ये हमारा जो नॉर्मल कार्बोरेटर है, जैसे कि मैंने कल की एक वीडियो बनाई थी, कल या परसों एक वीडियो बनाई थी, मैंने देखा होगा आपने, स्लाइड हम रेस दे रहे थे, स्लाइड उठती थी और पेट्रोल अंदर चले जाता था रेस के द्वारा। उसमें अलग सिस्टम था, इसमें अलग सिस्टम है। इसमें एयर स्क्रू नहीं होता है, इसमें कोई सेटिंग वेटिंग ट्यूनिंग व्यूनिंग नहीं होती है, ठीक है। काफ़ी आवाज़ें आ रही हैं, गाड़ी स्टार्ट है हमारी।
तो भाई जैसा कि आपने देखा, ये सारा का सारा मैकेनिज्म, ये सारा सेंसर और ईसीयू के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपकी गाड़ी के अंदर कोई प्रॉब्लम आ रही है मिसिंग से रिलेटेड या एवरेज से रिलेटेड या काले धुएं से रिलेटेड, मतलब किसी भी चीज़ से रिलेटेड जो मिसिंग से खाती हो बात आती हो, मिसिंग झटके मारना, साठ से ऊपर ना जाना, तो समझ जाना आपकी गाड़ी के THROTTLE बॉडी में दिक्कत है या फ्यूल पंप में दिक्कत है या फिर आपकी गाड़ी के THROTTLE बॉडी का जो कोई सेंसर है उसमें दिक्कत है, प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा है। अब एक और इंपॉर्टेंट बात मैं बताता हूँ, इंजेक्टर क्लीनिंग के ऊपर एक टूल छोटा सा बनाऊंगा जिसके अंदर कोई खर्चा नहीं होगा, बिल्कुल भी कोई खर्चा नहीं होगा, उसके ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा। सबसे पहले आपको धन्यवाद देना चाहूँगा, आपने दो लाख सब्सक्राइबर करा दिए, इतना ज़्यादा मैं शुक्रगुजार हूँ आपका कि मैं बता नहीं सकता, आभारी हूँ, ठीक है। और आगे भी परिवार हमारा बढ़ रहा है, जुड़ रहे हैं लोग बहुत सारे, काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जो हेट करते हैं। मैं आपको एक छोटी सी बात और बताऊंगा, एक छोटी सी वीडियो बनाऊंगा एक प्रॉपर अलग तरीके से, जो कुछ ही दिनों में बनाऊंगा, जो अपनी वर्कशॉप से रिलेटेड होगी, और वो वीडियो बनाऊंगा, उसमें कुछ जानकारी आपको दूंगा मैं। बाकी एक बात और मैं कहना चाहूँगा, मैं अपने पूरे दिन की वीडियो और पूरे दिन की जो मेरे पास कस्टमर आते हैं, बहुत सारे फीडबैक वीडियो बनानी होती है उनकी, बट मैं यूट्यूब पर नहीं डाल पाता हूँ, टाइम नहीं मिलता मेरे को। मैं नॉलेज की वीडियो डालने की कोशिश करता हूँ, फालतू फीडबैक वीडियो डाल के क्या करूँगा। तो जो फीडबैक वीडियो होती है मेरी, वो Instagram पे मैं डालता हूँ। अगर आप चाहो तो मुझसे इंस्टा पे फॉलो कर सकते हो, मैंने कमेंट में अपना इंस्टा का लिंक डाल सकता है, डाल दिया है आपको। मैं बहुत सारी नॉलेज इंस्टा पे देता रहता हूँ स्टोरी के माध्यम से, जो मैं पूरे दिन फॉल्ट क्लियर करता हूँ, कहाँ कहाँ से मेरे पे कस्टमर आते हैं, उन किन किन को मतलब गाड़ियों की कैसे मैं प्रॉब्लम को सॉल्व करता हूँ। तो मिलते हैं, thank you so much, bye bye, take care, good night.